Hello everyone, welcome to knowledge iq studio. मैं लखन भारद्वाज आपका अपने current affairs शो में स्वागत करता हूं। आज है 14 जुलाई और चौदह चौदह जुलाई से रिलेटेड जितने भी current affairs होंगे मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा और हर क्वेश्चन से रिलेटेड आपको सारे फैक्ट भी बताऊंगा, तो वीडियो पूरा देखिए। मैं लास्ट में होमवर्क का क्वेश्चन भी आपसे पूछूंगा जिसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की current affairs. आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, Which state legal service authority and the high court organise India's first e Lok Adalat? किस राज्य की कानूनी सेवा प्राधिकरण और उच्च न्यायालय ने भारत की पहली ई लोक अदालत का आयोजन किया? तो किस राज्य ने भारत की पहली ई लोक अदालत का आयोजन किया है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ सरकार ने ई लोक अदालत के तहत ऑनलाइन लाइव सुनवाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा शुरू की। किसने? छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ के जो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं पी आर रामचंद्र मेनन ने इसका उद्घाटन किया। किसने किया? छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश पी आर रामचंद्रन मेनन ने इसका उद्घाटन किया। किसका? भारत की पहली ई लोक अदालत। हम छत्तीसगढ़ की बात कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ के जो सीएम हैं वो हैं भूपेश बघेल। कौन है? भूपेश बघेल। और छत्तीसगढ़ के जो गवर्नर हैं वो हैं अनसुईया उइके। कौन है? अनसुईया उइके। तो ध्यान रखिएगा, भारत की पहली ई लोक अदालत कहाँ पर शुरू की गई? छत्तीसगढ़ में। ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ में भारत की पहली ई लोक अदालत शुरू की गई। Move next question, who authored the book titled a song of India? A song of India नामक पुस्तक के लेखक कौन है, या फिर ए सॉन्ग ऑफ इंडिया जो पुस्तक है वो किसने लिखी है? इसका करेक्ट आंसर है option B Ruskin Bond. Ruskin Bond ने लिखी है ए सॉन्ग ऑफ इंडिया। जैसा इमेज में आप देख पा रहे हैं ये बुक है एक सॉन्ग ऑफ इंडिया, और ये किसने लिखी है? रस्किन बॉन्ड ने। Move next question, which country is the largest foreign direct investor in United Kingdom in India in 2019? 2019 में यूनाइटेड किंगडम में 2019 में यूके में सबसे बड़ा विदेशी प्रत्यक्ष निवेशक कौन सा देश बना है? यूके में सबसे बड़ा विदेशी प्रत्यक्ष निवेशक मतलब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टर सबसे बड़ा कौन बना है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी यूनाइटेड स्टेट मतलब संयुक्त राज्य America. America United State United Kingdom में 2019 में सबसे बड़ा विदेशी प्रत्यक्ष निवेशक बना है और भारत का स्थान रहा है दूसरे नंबर पे। भारत सेकंड नंबर पे आया है। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टर में आपको भारत की रैंक याद रखनी है। भारत रैंक आया है सेकंड पे और फर्स्ट पे कौन आया है? United State of America. Foreign direct investor में जो यूनाइटेड किंगडम में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टर में जो रैंक आई है वो भारत की आई है सेकंड और यूनाइटेड स्टेट अमेरिका की आई है फर्स्ट। ध्यान रखिएगा।
Which state sign which which state has sign MOU with HDFC Bank to provide digital payment solutions to the state transport department? किस राज्य ने परिवहन विभाग को डिजिटल भुगतान समाधान प्रदान करने के लिए एचडीएफसी बैंक के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो किस बैंक की सरकार, सॉरी, किस राज्य ने परिवहन विभाग को डिजिटल भुगतान प्रदान करने के लिए, मतलब परिवहन विभाग में डिजिटल भुगतान किया जाए उसके लिए एचडीएफसी के साथ एमओयू किया है, तो किस राज्य ने किया है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी झारखंड। झारखंड सरकार ने परिवहन विभाग को डिजिटल में डिजिटल भुगतान प्रदान करने के लिए एचडीएफसी के साथ एमओयू किया। किसके साथ? HDFC bank. हम एचडीएफसी बैंक की बात कर रहे हैं। एचडीएफसी के जो सीईओ हैं वो हैं आदित्य पुरी। कौन है? आदित्य पुरी, ध्यान रखिएगा। और एचडीएफसी की जो टैगलाइन है वो है वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड, जैसा हम आप देख पा रहे हैं। एचडीएफसी के जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में। तो ये जो डिजिटल पेमेंट की जो सुविधा शुरू की गई परिवहन विभाग में, तो कहाँ पे शुरू की गई? झारखंड में। झारखंड के सीएम हैं हेमंत सोरेन। कौन है? हेमंत सोरेन। और झारखंड की गवर्नर हैं द्रौपदी मुर्मू। कौन है? द्रौपदी मुर्मू, ध्यान रखिएगा। तो परिवहन विभाग को डिजिटल भुगतान प्रदान करने के लिए एचडीएफ के साथ झारखंड ने समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किया या एमओयू किया, ध्यान रखिएगा। Move next question. Which state government has launched Roko Toko campaign for those who do not wear mask? किस राज्य सरकार ने मास्क ना पहनने वालों के लिए रोको टोको अभियान शुरू किया? तो किस राज्य ने शुरू किया है रोको टोको अभियान? ऐसा करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश सरकार ने रोको टोको अभियान शुरू किया, जो लोग मास्क नहीं पहनते हैं उनके लिए, उनके खिलाफ कौन सा अभियान शुरू किया है? रोको टोको। इस अभियान के तहत जो मास्क नहीं पहनेंगे, जो लोग मास्क नहीं पहनेंगे उनसे प्रति व्यक्ति बीस रुपये वसूला जाएगा। कितने? बीस रुपये प्रति व्यक्ति रुपये शुल्क लिया जाएगा फाइन के रूप में, जो लोग मास्क नहीं पहनेंगे। तो मास्क पहनना बहुत अनिवार्य है। आप भी घर से बाहर निकलें तो मास्क पहनें, मास्क नहीं तो खैर नहीं। इस तरीके से अब मध्य प्रदेश सरकार ने रोको टोको अभियान शुरू किया। हम मध्य प्रदेश की बात कर रहे हैं। मध्य प्रदेश के जो सीएम हैं मध्य प्रदेश के, वो हैं शिवराज सिंह चौहान और वहाँ की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। ये बात ध्यान रखिएगा। Next question. Name the person who has resigned from the post of CEO of Board of Control for Cricket in India. BCCI के सीईओ के पद से किसने इस्तीफा दे दिया? या ये कह सकते हैं उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड मतलब बीसीसीआई के सीईओ पद से इस्तीफा दे दिया। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए राहुल जौहरी। जैसा इमेज में आप देख पा रहे हैं ये राहुल जौहरी हैं और इन्होंने बीसीसीआई के सीईओ पद से इस्तीफा दे दिया। तो ध्यान रखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Move next question, which country made COVID nineteen vaccine the first to successfully complete human clinical trials? किस देश ने मानव नैदानिक परीक्षणों को सफलतापूर्वक पूरा करने वाला पहला कोविड नाइन्टीन वैक्सीन बनाया? ये आपके लिए वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। अभी ट्रेंडिंग का क्वेश्चन समझिए। तो कोविड नाइन्टीन का जो पहला वैक्सीन बना है जो पूर्णतः सफल हुआ है, मतलब सारे ट्रायल्स में, वो किसने बनाया है? तो कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन किसने बनाया है पहला? ऐसा करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी रशिया। रूस ने कोविड नाइन्टीन का पहला वैक्सीन बनाया है जो सारे ट्रायल्स में सक्सेस हुआ, ह्यूमन क्लिनिकल ट्रायल्स में सक्सेस हुआ। तो ध्यान रखिए किसने बनाया कोविड नाइन्टीन का पहला वैक्सीन? रशिया ने। Move next question, renowned personality Nagin Das Sanghvi, Nagin Das Sanghvi passed away recently, he was veteran. प्रसिद्ध व्यक्तित्व नागिन दास सांघवी का हाल में निधन हो गया, वे कौन थे? तो नागिन दास सांघवी कौन थे? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, एक जर्नलिस्ट थे, एक पत्रकार थे, एक लेखक थे। कौन थे? एक पत्रकार और एक लेखक। ये, ये हैं नागिन दास सांघवी और इनका निधन हो गया, निधन हो गया है। उन्होंने महात्मा गांधी के ऊपर भी काफ़ी पुस्तकें लिखी और 2019 में, ध्यान रखिएगा, 2019 में इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया। किस सम्मान से? पद्मश्री से सम्मानित किया गया 2019 में। Move next question, which country has successfully launched telecommunication satellite named Apstar six D recently? किस देश ने हाल ही में अपस्टार सिक्स डी नाम से दूरसंचार उपग्रह का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया? तो अपस्टार सिक्स डी ये जो सैटेलाइट है ये किसने लॉन्च किया है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी चाइना ने। चीन ने लॉन्च किया है अपस्टार सिक्स डी और चीन ने एक रॉकेट भी लॉन्च किया है, कहाँ से? कजाकिस्तान से। तो ध्यान रखिएगा चीन ने एक सैटेलाइट लॉन्च किया, किसके लिए? टेलीकम्युनिकेशन सैटेलाइट है ये। कैसा है? टेलीकम्युनिकेशन सैटेलाइट, एक दूरसंचार उपग्रह है और किसने लॉन्च किया है? चीन ने। ध्यान रखिएगा। Move next question, when was world Malala day celebrated annually? विश्व मलाला दिवस कब मनाया जाता है? वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। वर्ल्ड मलाला डे ये कब मनाया जाता है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 12 जुलाई को। 12 जुलाई को विश्व मलाला दिवस मनाया जाता है। ये क्यों मनाया जाता है? ये मलाला यूसुफजई जो पाकिस्तान की हैं, जैसा इमेज में आप देख पा रहे हैं, ये मलाला यूसुफजई हैं और ये पाकिस्तान की हैं। इनके जन्मदिन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, जिससे विश्व भर में महिलाओं और बच्चों के अधिकारों का सम्मान किया जा सके। किसके लिए? विश्व भर में महिलाओं और बच्चों के अधिकारों का सम्मान किया जा सके।
इनको मलाला यूसुफजई को 2012 में, कब? 2012 में पाकिस्तान सरकार द्वारा पहले राष्ट्रीय युवा शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ध्यान रखिएगा। और 2014 में 17 साल की उम्र में, कितने साल की उम्र में? 17 साल की उम्र में 2014 में बाल अधिकारों के हित के लिए, इनके प्रयासों के लिए नोबेल शांति पुरस्कार पाने वाली सबसे कम उम्र की प्राप्तकर्ता बनी। इनको नोबेल शांति पुरस्कार मिला और सबसे कम उम्र की प्राप्तकर्ता मिलाई। कितने साल की? 17 साल की। ध्यान रखिएगा, जो मैं आपको बातें बता रहा हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। और 2019 में संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी की गई रिपोर्ट में मलाला को उस दशक की दुनिया की सबसे प्रसिद्ध किशोरी घोषित किया। किसने? संयुक्त राष्ट्र ने 2019 में मलाला को दुनिया की सबसे प्रसिद्ध किशोरी घोषित किया। तो इतनी सारी बातें मैंने आपको बताई मलाला यूसुफजई के, के संबंध में, तो ध्यान रखिएगा। और वर्ल्ड मलाला कब मना, वर्ल्ड मलाला डे कब मनाया जाता है? 12 जुलाई को। तो ध्यान रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ये जो कल होमवर्क का क्वेश्चन है मैंने आपको दिया था, इसका आंसर देखिए। Who is the present chairman of I R D A I? I R D I के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, सुभाष चंद्र खूंटिया। सुभाष चंद्र खूंटिया हैं I R D A के। का क्वेश्चन है वो ये है, when was national fish farmers day observe annually? राष्ट्रीय मछली किसान दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय मछली दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा और इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लिखिए, तो अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा लिखोगे तो आपको याद रहेगा। तो when was national fish farmer day observe annually कब मनाया जाता है? इसका आंसर आप मुझे कमेंट से कमेंट करके बताइएगा। आज हमने 14 जुलाई कितने Current affairs थे आपके साथ डिस्कस किए। और आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और आप, और आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे हमारे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आप मुझे फेसबुक टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वहाँ जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.